Friends, welcome to my channel. आज मैं आपको इंची टेप के बारे में जानकारी दूंगी, क्योंकि ये बहुत ही बेसिक है। जो बेसिक वीडियो जो है, जैसे जो नए सिलते हैं उनको समझ में नहीं आता है, इसीलिए मैं ये बेसिक वीडियो बना रही हूँ। तो वीडियो आप पूरा देख लो ताकि आपको समझ में भी आ जाएगा। और कभी-कभी क्या हो जाता है, जो भी सिलाई का काम करते हैं उनको ये पूरा डिटेल्स इंची टेप के बारे में जानकारी होनी चाहिए, इसीलिए इसके ऊपर मैं वीडियो आज बना रही हूँ। तो वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब देखिए यहाँ पे हमारे ये इंची टेप जो है, अब ये जो ऊपर की साइड दिखाई दे रही है आपको एक दो तीन चार पाँच छः जो दिखाई दे रही है ये इंच में है। और जो यहाँ पे जैसे यहाँ पे नी, नीचे के साइड में दिखाई दे रहा है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ये जो दिखाई देता है ये सेंटीमीटर में है। लेकिन जब भी हम कटिंग करते हैं ब्लाउज़ की, जो भी हम सीखते हैं तो हम इंच में कटिंग करते हैं। इंच में क्या हो जाता है, जल्दी समझ में आ जाता है और दिक्कत नहीं होती। जैसे सेंटीमीटर में बहुत सारा कैलकुलेशन करना पड़ता है, इसमें बहुत सारी दिक्कतें होती हैं। इसीलिए मैं आज क्या करूँगी, इंच में आपको समझाऊंगी, क्योंकि हम जो भी कटिंग करते हैं इंच में सीखते हैं। तब देखिए यहाँ पे एक नंबर जो दिखाई दे रहा है आपको, ये एक इंच है, यहाँ से यहाँ तक एक इंच है, यहाँ से दो इंच दो नंबर है, यहाँ से यहाँ तक दो, दो इंच है। जैसे तीन इंच, चार इंच, पाँच इंच, ऐसे पूरा आपको जितना नापना चाहते हैं उस तरीके से आप नाप सकते हैं। लेकिन सेंटीमीटर में जो है, जैसे हम सेंटीमीटर में क्या नापते हैं, जैसे ब्लाउज़ का जो कपड़ा होता है, जैसे छोटा नाप होगा तो 75 सेंटीमीटर हमें कपड़ा चाहिए तो हम सेंटीमीटर में नापते हैं। और जब हमें 80 पॉइंट कपड़ा चाहिए, 80 सेंटीमीटर, तो हम सेंटीमीटर में नापते हैं। लेकिन मीटर में कपड़ा नापना है तो हम इंच में नापते हैं। तब देखिए यहाँ पे कैसे मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ से एक इंच जो है, एक इंच आपको दिखाई देता होगा, एक लाइन छोड़ के ये जो थोड़ी सी बड़ी लाइन आपको दिखाई देती है, ये जो बड़ी लाइन आपको दिखाई देती है, ये होता है हमारा सवा इंच। यहाँ से यहाँ तक ये क्वार्टर इंच बन जाता है, एक इंच से यहाँ तक क्वार्टर इंच बन जाता है। और ये जो है ये हमारा सवा इंच होता है। फिर से उसके आगे एक इंच छोड़ के ये थोड़ी सी बड़ी लाइन आपको दिखाई देती होगी, तो ये बड़ी लाइन जो है ये हमारी डेढ़ इंच पे आती है। अभी ये बड़ी लाइन जो है ये डेढ़ इंच पे आती है। फिर एक लाइन छोड़ के ये जो दूसरी लाइन आती है ये हमारी पौने दो इंच पे आती है। पौने दो इंच पे आने के बाद ये लाइन छोड़ के ये जो बड़ी लाइन आती है और दो इंच लिखा है तो ये हमारा दो इंच आता है। तो इस तरीके से आपको, जैसे हम बोलते हैं कि सवा इंच लो, सवा इंच लो, तो नए सिलने वाले हैं उनके लिए समझ में नहीं आता कि ये जो लाइन से कहाँ तक लेना है। लेकिन एक इंच जो लंबी लाइन दिखाई देती है उसके साथ में छोटी लाइन छोड़ देनी है और थोड़ी सी बड़ी लाइन जो है यहाँ तक लेना है, तो ये सवा इंच बन जाएगा।
ये जो बड़ी लाइन एक इंच छोड़ के, एक लाइन छोड़ के ये दूसरी लाइन जो है डेढ़ इंच, एक लाइन छोड़ के ये तीसरी लाइन जो है ये पौने दो इंच, एक लाइन छोड़ के ये तीसरी लाइन जो है ये दो इंच। इसी तरीके से आपको सवा दो इंच, ढाई इंच, पौने तीन इंच और तीन इंच इस तरह से लेना है। उसके बाद सवा तीन इंच, साढ़े तीन इंच, पौने चार इंच और चार इंच, इस तरीके से हमारा ये इंच में इस तरह से हो जाता है। उसके बाद ये देखिए, यहाँ तक हम बीस इंच तक लेंगे, बीस इंच तक, एक से बीस इंच तक लेंगे तो हमारा जो कपड़ा है वो होता है बीस इंच तक कपड़ा नापेंगे तो वो होता है हमारा आधा मीटर। एक मीटर जब नापेंगे तो ये आता है चालीस इंच का। यहाँ तक यहाँ तक कपड़ा कपड़े को नापेंगे, एक इंच से यहाँ तक कपड़े को नापेंगे तो ये आता है हमारा चालीस इंच, यानी कि एक मीटर कपड़ा होता है। दो मीटर कपड़ा नापना है तो कपड़े को आपको डबल करना है और चालीस इंच चालीस इंच लेना है, नहीं तो आपको चालीस इंच पे एक मार्किंग करनी है, उसके आगे आपको फिर से चालीस इंच लेना है। अस्सी इंच लेंगे तो ये आपका दो मीटर कपड़ा हो जाएगा। अभी डेढ़ मीटर कपड़ा लेना है तो आपको क्या करना है, डेढ़ मीटर कपड़ा लेना है तो चालीस तक हमें पहला कपड़ा नापना है, ये बन जाता है हमारा एक मीटर। और उसके बाद उसके आगे हमें बीस इंच तक कपड़ा लेना है, बीस इंच तक कपड़ा लेंगे तो वो होता है डेढ़ मीटर। ये बीस इंच तक आधा मीटर कपड़ा होता है, चालीस के आगे हम लेंगे यानी कि साठ इंच तक कपड़ा लेंगे तो वो हमारा डेढ़ मीटर हो जाता है। उसके बाद ये देखिए यहाँ पे हमारा जो सेंटीमीटर में आता है, अभी सेंटीमीटर में जब हम नापते हैं तो हम ब्लाउज़ का कपड़ा नापते हैं तो वो किनारे जो होती है उस साइड में हमें ब्लाउज़ का कपड़ा नापना पड़ता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये सेंटीमीटर में इस तरीके से नापना है। तो 75 सेंटीमीटर जो है यहाँ पे आपको चेक करना है। ये देखिए यहाँ पे हमारा ये सेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर आता है। सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर जब हमारा आता है, यहाँ तक हम नापते हैं तो छोटे नाप के लिए सेवेंटी फाइव इंच लगता है। उसके बाद एटी सेंटीमीटर हम बोलते हैं, तो इसके आगे हम जो नापेंगे तो यहाँ तक जो आता है ये हमारा एटी सेंटीमीटर आता है। और उसके बाद जब हम एक मीटर पर एटी फाइव में सेंटीमीटर तो यहाँ पे एटी फाइव, यहाँ पे नब्बे सेंटीमीटर इस तरीके से आपको लेना है। और एक मीटर कपड़ा है तो यहाँ पे आपको यहाँ से जब हम इस तरीके से नापते हैं, इस तरीके से सेंटीमीटर में नहीं समझ में आएगा तो आपको एक मीटर कपड़ा लेना है तो आपको इस यहाँ से इंच में लेना है और चालीस इंच लेना है तो आपका एक मीटर कपड़ा जो है वो बन जाता है। तो यहाँ पे मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको कपड़े को बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको इंच में बताया है, कपड़ा कितना लेना है वो भी मैंने आपको बताया है, सेंटीमीटर का भी बताया है, क्वार्टर इंच कितना होता है, आधा इंच कितना होता है, एक इंच कितना होता है या पौन इंच कितना होता है। ये देखिए यहाँ पे हमारा ये जो आता है ये आधा इंच है, यहाँ पे ये एक से आगे आता है, एक लाइन छोड़ के इसके आगे आता है, ये हमारा पौन इंच है और यहाँ पे हमारा एक इंच आता है। तो एक इंच, सवा इंच, डेढ़ इंच, पौने दो इंच, दो इंच, जैसे यहाँ पे हमारा क्वार्टर इंच आता है इसके आगे। तो आप यहाँ पे जो पिन लगाई होती है, ये हमें नापना नहीं आया तो यहाँ से एक इंच से एक लाइन छोड़ के यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे इतना सारा हमारा ये क्वार्टर इंच बन जाता है। आप इस तरीके से भी नाप सकते हैं, नहीं तो ये देखिए यहाँ पे क्वार्टर इंच जो आता है, ये क्वार्टर इंच आता है, ये आधा इंच आता है, ये पौन इंच आता है और ये एक इंच आता है। इस तरीके से आप नाप सकते हैं। यहाँ पे मैंने इंची टेप के बारे में बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको समझाया है। इसमें जो भी समझ में नहीं आया होगा आप कमेंट्स बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो बना के फिर से आपको समझाऊंगी। अभी वीडियो पसंद आने पर बहुत सारे लोग जो है वीडियो पसंद आने पर वीडियो देखते तो हैं, लेकिन पसंद आने पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक करिए ताकि आपको जो जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो यहाँ पे मैंने बहुत सिंपल तरीके से आपको समझाया है। इसमें जो भी समझ में नहीं आया होगा आप कमेंट्स बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो बना के फिर से आपको समझाऊंगी। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.